नीता अंबानी और रोहित शर्मा ने एक दूसरे को किया इग्नोर। दोस्तों, आईपीएल 2024 में हार्दिक पांड्या की कप्तानी में मुंबई इंडियंस शर्मनाक तरीके से दसवां मैच भी हारकर पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे रही है। मैच हार के बाद नीता अंबानी और रोहित शर्मा के बीच बातचीत भी देखी गई और सीरियस डिस्कशन चल रहा था। हो सकता है शायद नीता अंबानी रोहित शर्मा को मुंबई टीम में रोकने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन रोहित शर्मा का ये मुंबई में लास्ट सीजन हो सकता है, क्योंकि मुंबई मैनेजमेंट ने रोहित शर्मा के साथ ठीक नहीं किया और मुंबई के लिए अपने आखिरी मैच में रोहित शर्मा ने अड़सठ रनों की पारी खेली। इसी के बाद जब रोहित शर्मा को अवार्ड देने के लिए बुलाया गया तो ये तस्वीर देखने को मिली जो सोशल मीडिया पर वायरल चल रही है, जिसमें दोनों ने एक दूसरे को नजरअंदाज किया। अब देखते हैं कि अगले साल रोहित शर्मा कौन सी टीम की तरफ से खेलते हैं। दोस्तों, आप रोहित शर्मा को कौन सी टीम में देखना चाहोगे, या फिर अगर मुंबई मैनेजमेंट फिर से रोहित शर्मा के पास जाता है और उन्हें कप्तान बनने की पेशकश रखता है तो क्या रोहित शर्मा को मुंबई का कप्तान बनने के लिए हाँ कहना चाहिए? comment करके अपनी राय ज़रूर बताएं।